Rajasthan में विधानसभा उपचुनाव, bjp खुश हैं कि ज्यादातर बागी मना लिए हैं। कांग्रेस में बगावत वाला मामला थोड़ा मुश्किल पड़ेगा कई जगह। अक्सर जब सत्ता में होती हैं पार्टियाँ तो बागियों को आगे का वक्त नजर आता है कि चार साल कैसे निकले गए, अगर हम मार्जिनल वोट भी ले गए या कुछ सेंधमारी कर दी तो। मान जाना और मना लेना, मैं अक्सर एक शेर कहता हूं कि ये जो हुक्म कि मेरे पास आए कोई और रूट सिर्फ इसलिए मन रहे हैं कि मनाए कोई। ये शेर मैंने भाजपा के मौजूदा प्रदेश अध्यक्ष madnarathore जब सुमेरपुर से चुनाव का फॉर्म भरते हैं 2023 के विधानसभा चुनाव में, तब भी कहा था। आज भी ये शेर मौजूद हैं कि कुछ लोग इसीलिए रूठे कि मनाया जाए, मनुहार की जाए और सत्ता में या सरकार में कुछ न कुछ ऐसा जो है वो मामला मिले जिससे कि राजनीति चमक सके। इस चमक सकने में पहले नाराज होना होता है, फिर मनाया जाना होता है। ramgarh वाली सीट पे जय आहूजा इस चमक सकने में चमके और चमक सकने में चमके दुर्ग सिंह khinvsar सीट जो कि खिंवसर होती हैं। उसके अलावा भी कई लोग नाराज हुए और बिठा लिए गए। तो अब कुछ लोग साइलेंट नाराज हैं, चुपचाप हैं। क्या ये साइलेंट नाराजगी जो है वो समीकरण बदलेगी? क्योंकि भाजपा ने बहुत पहले बागी मना लिए तो बगावत का माहौल नहीं बन पाया। अगर भाजपा इस माहौल को थोड़ा सा खींच ले जाती और भाजपा अगर इस माहौल में थोड़ा सा ठीक है आप नाराज हैं, ढील देती ढील देती और फिर जब नाम वापसी करवाती तो यह है कि अब नाराजगी पूरी तरह से दूर हुई है। खैर, राजनीति के कई रंग हैं, कई फलसफे हैं, बात करेंगे आज इसी पे, Rajasthan के उपचुनाव पे। नमस्कार, जैसा आप जानते हैं मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं और उपचुनाव पे आज के पॉडकास्ट में बात करेंगे कि झुंझुनू, ramgarh, सलूम्बर में बगावत करने वाले बागी जो है वो भाजपा ने साध लिए हैं। हालांकि दुर्ग सिंह चौहान भाजपा के बागी नहीं थे उन, लेकिन उन्होंने भाजपा के पक्ष में जो समर्थन दिया है, bjp के लिए ट्रंप कार्ड माना जा रहा है। hanuman beniwal, जिनके हनुमान दुर्ग सिंह हुआ करते हैं, अगर पिछले तीन चार चुनावों का माहौल देखें तो इस बार सत्ता के पक्ष में चीजें गई हैं। कांग्रेस dausa और देवली उनियारा सीट पर थोड़ा सा संकट में है, चुनौती में है। तो बड़ी चीज यह है कि कौन सी सीट ऐसी है जो बगावत और नाराजगी की वजह से समीकरण बदलेगी। नामांकन हो चुके हैं, भाजपा ने सलूम्बर, झुंझुनू और ramgarh सीट पर नेता मना लिए हैं बागी। कुछ जगह साइलेंट नाराजगी बरकरार है। हालांकि कांग्रेस में डैमेज कंट्रोल इतना प्रभावी नहीं हो पाया है। जैसा मैं कारण बताता हूं कि बड़ी चीज़ ये है कि जब सत्ता होती है तो मनाने के पचास तरीके होते हैं। साम दाम दंड भेद चीज़ें हैं ही। जब सत्ता में आप होते हैं तो आपके लिए आसान होती हैं, विपक्ष में जब आप रहते हैं तो मुश्किल होती है। इसीलिए उपचुनाव में अक्सर सत्ता जो है वो हावी पड़ती है। बशर्ते अपन तेरह से अट्ठारह वाला भाजपा का काल देखें तो चीजें अलग गई, क्योंकि भाजपा की एक सीटें थी, एंटी इनकम्बेंसी तत्काल खड़ी हो गई थी, विधायक तक मुख्यमंत्री से नहीं मिल पा रहे थे और ऐसा माना जा रहा था कि एक बहुत बड़ा मैंडेट भाजपा को मिला, उम्मीद से भी बड़ा, और उसके बाद उपचुनाव में वो चीजें रिवर्स आई। पहला जो विधानसभा सत्र था उन्नीस सौ बावन से लेकर सत्तावन वाला, उस दौरान सत्रह उपचुनाव हुए थे और उसके बाद कमोबेश पहला मौका है कि एक साथ साठ सीटों पर उपचुनाव हो रहा है Rajasthan में। पाँच जगह सांसद बने हैं विधायक जो थे, जिनमें देवली उनियारा सीट से हरीश मीणा जो विधायक थे वो सांसद बन गए। उसके अलावा आप बात करें झुंझुनू सीट की तो वहाँ से सांसद बने हैं ब्रजेंद्र ओला, नागौर से hanuman beniwal, और dausa सीट से भी विधायक जो थे वो सांसद बन गए हैं और चौरासी सीट से जो विधायक थे वो डूंगरपुर banswara के सांसद बने हैं rajkumarroat. तो यह सीटें जो है, अब यहाँ खींचतान वाला मामला इतना अधिक नजर नहीं आ रहा। चुनावी माहौल भी पूरे प्रदेश में नहीं है। टोटल सीटों के साढ़े तीन प्रतिशत सीटों पर चुनाव हैं। बड़ी चीज ये है कि dausa वाली सीट पे बात करें तो वो हॉट इसलिए है कि वो kirodilalmeena की नाक का सवाल है। kirodilalmeena के भाई जगमोहन मीणा को bjp ने टिकट दिया है, अब वो हॉट सीट है सीधे तौर पे। kirodilalmeena नाराज होते हैं, हालाँकि बहाना दूसरा बनाते हैं, उंगली रखते हैं मुंह पे कि चुप्पी ठीक है, चुप्पी चीखों का हल है। तो यह अब लगता है कि भाई को टिकट देके उनकी चुप्पी यथावत रहेगी। तो सारी चीज़ ये है कि अब दोनों ही पार्टियों ने नए चेहरों को टिकट दिया है। जगमोहन मीणा के सामने भी कांग्रेस ने दीनदयाल बैरवा को टिकट दिया है। यह अनरिजर्व्ड सीट है dausa, और यहाँ पे दोनों ही भाजपा एसटी कार्ड खेलती हैं तो कांग्रेस ने एससी कार्ड खेला है। अब बड़ी चीज़ ये है कि यहाँ सीधे तौर पे कांग्रेस में अंदरूनी चीज़ जो नज़र आती है वो है कि सचिन पायलट वर्सेस अशोक गहलोत का खेमा यहाँ जितना खींचतान में उतना दूसरी जगह नहीं है। तो अशोक गहलोत का ये कहना कि दिल्ली तक बात चल रही है, मैच फिक्स है, तो क्या ये फिक्सिंग जो है या फिक्सिंग वाला डायलॉग जो है वो dausa को या dausa के परिणाम को प्रभावित करने के लिए, क्योंकि अशोक गहलोत की जादूगरी किसी के समझ में नहीं आती, रिजल्ट आता है तब पता चलता है कि वो जो कह गए वो किया नहीं और जो किया उसका उन्होंने कभी जिक्र नहीं किया। खैर, बड़ी चीज़ जो है इस इशारे को अगर एक मीडिया हाउस में जो कवर हुआ है उसके अनुसार समझें कि मुरारी लाल मीणा जो कि सांसद बने हैं और kirodilalmeena के बीच सियासी समझौते जैसी चीज़ों, चीज़ें नज़र आ रही हैं, तो गहलोत ने इसे मंच से कह के वोटर्स में चर्चा छेड़ी है। तो बड़ी चीज़ ये है कि जो सामान्य वर्ग हैं वहाँ के, क्योंकि भाजपा पूर्व विधायक और शंकरलाल शर्मा का टिकट काट के जगमोहन मीणा को देती है, ऐसे में उनके समर्थक थोड़े से परेशान हैं, मुश्किल नाराज़गी जो है मुश्किल खड़ी कर सकती है भाजपा के लिए, अंदरूनी नाराज़गी। खैर, सचिन पायलट अशोक गहलोत के बीच अंदरूनी जो ये खींचतान है और ये मैच फिक्सिंग वाली जो चीज़ है, क्योंकि जो सांसद बने हैं मुरारीलाल मीणा वो सचिन पायलट के समर्थक माने जाते हैं। अब बड़ी चीज़ है, अगर पड़ोसी सीट को देखें यहाँ देवली उनियारा, तो वहाँ nareshmeena जो है वो कांग्रेस की चुनौती बढ़ा चुके हैं, चप्पल छोड़ दी उन्होंने। उसी तरीके से जिस तरह से बालोतरा वाले जिले वाले मामले में पचपदरा के विधायक मदन प्रजापत ने कांग्रेस के शासन में छोड़ी थी चप्पलें, तो पहन ली, जिला भी बन गया, लेकिन मदन प्रजापत चुनाव नहीं जीते। अब nareshmeena का चप्पल छोड़ना कितना उनके लिए पक्ष में जाएगा, बड़ी चीज़ है, क्योंकि यहाँ कांग्रेस ने कस्तूरचंद मीणा, केसी मीणा जो है नए चेहरा उतारा है। nareshmeena निर्दलीय हैं और बड़ी चीज़ ये है कि स्थानीय जो खेमेबंदी हैं, जिसमें पूर्व केंद्रीय मंत्री नमो नारायण मीणा जो कि आईपीएस आईजी रह चुके हैं, टिकट नहीं मिलने से नाराज हैं, nareshmeena उनसे मिले मिले भी हैं और नमो नारायण मीणा सगे भाई हैं हरीश मीणा के। हरीश मीणा जो कि देवली उनियारा से पूर्व विधायक और वर्तमान सांसद हैं इसी सीट पे, लोकसभा सीट पे। तो बड़ी चीज़ ये है कि नमो नारायण मीणा की दावेदारी थी, nareshmeena की दावेदारी थी। ऐसे में बड़ी चीज़ ये है कि नमो नारायण मीणा का एक वीडियो जिसमें वो अपने भाई पे आरोप लगाते हैं कि उन्होंने धोखा दिया, ये संकेत सीधे तौर पे कांग्रेस की अंदरूनी खींचतान का हिस्सा है जो कि पब्लिक परसेप्शन में आ रहे हैं। और हालांकि विजय बैंसला का टिकट 2023 में था, हार गए, और अब यहाँ से विजय बैंसला को घर बिठाते हुए भाजपा ने राजेंद्र गुर्जर को टिकट थमाया है। हालांकि विजय बैंसला बागी तो नहीं हुए, लेकिन उनके समर्थक कितना साथ आएंगे देखने वाली बात होगी, क्योंकि विजय बैंसला भाजपा प्रत्याशी की नामांकन सभा में नहीं गए और न ही चुनाव प्रचार में अभी तक सक्रिय नजर नहीं आ रहे। तो ये दो सीटें जिनका मैं जिक्र कर चुका हूं, यहाँ कांग्रेस सख्ते में, संकट में, चिंतन में है। तीसरी सीट चौरासी है। हजार चौरासी में कि माँ एक कहाँ है, मैंने एक उपन्यास पढ़ा था और उस पर एक फिल्म भी बनी थी। खैर, चौरासी बड़ा गजब का पॉइंट है राजनीति में, तो जिसका मैंने जिक्र किया कि एक मूवी आई थी जया भादुड़ी का जिसमें रोल था। उसके अलावा जॉर्ज ऑरवेल का एक उपन्यास है 1984, तो बहुत कम पॉलिटिकल सटायर लिखे गए हैं दुनिया में, उसमें से चौरासी यानी कि उन्नीस सौ चौरासी अगर आप राजनीति में उल्लेख रखते हैं, इच्छा रखते हैं, तो निश्चित तौर पे आपको पढ़ना चाहिए। लेकिन आज हम बात चौरासी सीट की करेंगे कि कांग्रेस और bjp दोनों में भीतरघात का खतरा यहाँ है सीधे तौर पे, और यहाँ भारत आदिवासी पार्टी के सांसद rajkumarroat का जज्बा कायम है। ये दो चुनाव यहाँ से लोकसभा, सॉरी विधानसभा के जीत चुके हैं, अठारह और तेईस वाला लोकसभा भी वो जीते हैं, और इस सीट पे वो सत्तर हजार के बड़े अंतराल से चुनाव जीते थे। ऐसे में सीट bjp कांग्रेस दोनों के लिए चुनौती है। bjp ने पूर्व मंत्री सुशील कटारा का टिकट काटा है, अब कारीलाल नानोमा यहाँ पे मैदान में हैं। सुशील कटारा वैसे कोई नाराजगी जाहिर तो नहीं कर, कर रही हैं। ऐसे में आदिवासी वोटर्स का बदला रुख bjp के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। पूर्व सांसद ताराचंद भगोरा कांग्रेस में यहाँ दावेदार थे और विकल्प भी अपना ही खड़ा है। ये कांग्रेस में ठीक चलता है, जैसे कि राहुल गांधी कहते हैं कि तीन की लिस्ट कम से कम आनी चाहिए एक सीट से, तो जो टॉपर होता है वो अपने ही समर्थकों के नाम दे देता है कि मैं नहीं तो ये मुझसे कमजोर है, मैं इसे जिताऊंगा। ऐसा हुआ है सिरोही में संयम लोढ़ा का टिकट 2018 में कटा था, तो वो वहां उन्होंने अपने जो समर्थक उन्हीं की तरह बियर्ड रहने वाले चेहरे से, उन्हीं की तरह बोलने वाले, उन्हीं अंदाज में कपड़े पहनने वाले प्रत्याशी को टिकट दिला दिया था उन्होंने, और वो चुनाव हार गए थे। कांग्रेस को पंद्रह हजार वोट मिले और संयम लोढ़ा निर्दलीय खड़े होकर निकल गए थे। तो ऐसा कई बार होता है। तो बड़ी चीज है कि यहाँ भी ताराचंद भगोरा खुद दावेदार थे, लेकिन अपने विकल्प के तौर पे अपने समर्थक के लिए टिकट की रेस में थे। अब कांग्रेस ने भगोरा का टिकट काटते हुए महेश रोत को उतारा है। इससे भगोरा कितनी नाराजगी प्रदर्शित करेंगे वोटों में, देखने वाली बात होगी। हालांकि यहाँ भारत आदिवासी पार्टी का एक बड़ा बेस है, rajkumarroat एक बड़ा चेहरा है और भारत आदिवासी के प्रभाव में सीट सीधे तौर पर नजर आ रही है। भाजपा कांग्रेस क्या प्रदर्शन करती है देखने वाली बात होगी। एक और आदिवासी इलाके की सीट सलूम्बर है, जहां कांग्रेस में रघुवीर मीणा जो कि एक बड़े नेता हैं वो नाराज हैं, नामांकन सभा में भी गए। ये भाजपा के विधायक अमृतलाल मीणा के निधन के बाद खाली हुई सीट है। ऐसे में भाजपा यहां से तीन बार से जीत रही है। अब कांग्रेस ने 2018 में बागी लड़ी रमेश रेशमा मीणा को टिकट दिया है और रघुवीर मीणा अपना टिकट कटने से नाराज हैं। ऐसे में कांग्रेस के खिलाफ परसेप्शन है, देखना ये है। और भाजपा जो है वो क्या करती है, क्योंकि इधर कांग्रेस में रघुवीर मीणा समर्थक जो है उनकी नाराजगी के बाद रघुवीर मीणा का भी बयान कि पार्टी में कई लोग आदिवासी नेताओं को खत्म करना चाहते हैं, जिसने पार्टी को हरवाया उसे टिकट देने का क्या मतलब? इसका मतलब है कि रेशमा मीणा के खिलाफ उनकी भाजपा जो है वो यहाँ पूर्व विधायक दिवंगत जो हुए अमृतलाल मीणा, उनकी पत्नी को टिकट देके सहानुभूति कार्ड चल रही। ऐसा ही कार्ड कांग्रेस ने ramgarh में चला है, जहां जुबेर खान का निधन हुआ है। तो कुल मिला के पहले ही दिन पार्टी में नाराजगी के स्वर जरूर उभरे, लेकिन भाजपा ने एक दिन में मना लिया मामला। तो नाराजगी जताने वाले नेता ने भी स्टैंड बदल रही है, वही रूट इसलिए रहे हैं कि मनाए हुए मना लिए गए हैं। तो अब ये इस सीट पे भी भारत आदिवासी पार्टी तीसरा कोण है, क्योंकि यहाँ पिछले बार साठ हजार वोट bap ले गई। तो भाजपा का सहानुभूति कार्ड जो है यहाँ चुनौती है। क्योंकि भाजपा ने यह जो प्रयोग किया है कि यहाँ सलूम्बर और ramgarh में एक अंतर देखने को मिलेगा जो bjp के दौरान अलग तरह से नजर आया था। पिछले अगर उपचुनावों की बात करें तो पिछली बार जैसे कुछ नेताओं का निधन हुआ था, जिसमें सरदार शहर की बात करें या जिसमें सुजानगढ़ की बात करें या सहाड़ा से गायत्री त्रिवेदी को टिकट दिया जाना रहा हो, तो यह एक चीज नजर आती है कि भाजपा और कांग्रेस दोनों ने ही सहानुभूति कार्ड चला। लेकिन यहाँ जो है वो सलूम्बर में दिवंगत विधायक के बेटे या बेटी को टिकट देने की बजाय पत्नी को टिकट दिया, तो भाजपा के दूसरे नेता उम्मीद में है कि नया नेता डेवलप नहीं हो रहा है। लेकिन ramgarh में चुनौती नजर आ रही है कि आर्यन जुबेर खान एक नए नेता हैं, आने वाले तीस पैंतीस साल वो अपना रास्ता क्लियर नहीं होने देंगे। ऐसे में कांग्रेस वहाँ थोड़ा सा संकट में है कि ramgarh में तो यह सहानुभूति कार्ड में सहानुभूति के तौर पर जिसे टिकट दिया जा रहा है वो कितना उम्रदराज है और दूसरे तीसरे नंबर पे लाइन में बैठे हुए लोगों के लिए वक्त का इंतजार कितना लंबा है। हालांकि कई लोग Rajasthan में बहुत बड़ा एक तबका है सारी ही पार्टियों में जो उम्मीद कर रहा है, इंतजार कर रहा है परिसीमन का। उनको लगता है कि विधानसभा की सीटें ढाई सौ से तीन सौ हो जाएगी, सांसद की संख्या चालीस पचास हो जाएगी। इस ना, इस उम्मीद में भी कई लोग बैठे हैं और अक्सर जब भी परिसीमन होता है तब बैठे रहते हैं। इसलिए आप देखेंगे कि परिसीमन के तुरंत बाद जो भी लेजिस्लेटिव चुनाव हुए हैं उसमें प्रत्याशियों की संख्या लगभग दो तीन गुना हो जाती है। खैर, झुंझुनू सीट की अपन बात करते हैं तो वहां भाजपा ने राजेंद्र भाभू को टिकट दिया है, बबलू चौधरी का टिकट काटा है, नाराजगी हुई थी, शांत कर लिया। बबलू चौधरी का वोट बैंक नजर नहीं आया। तो कांग्रेस में ओला परिवार हैं, जैसा मैं पहले ही प्रिडिक्ट कर चुका कि ये तो टिकट जो है कांग्रेस से जो सांसद बने हैं, पांच सीटों पे उपचुनाव है, उनमें से तीन कांग्रेस के हैं, वो लिफाफे में बंद करके उन सांसदों के नाम पे ही टिकट देंगे और वो ही तय करेंगे कि कौन प्रत्याशी होंगे और लगभग वैसा ही हुआ है। तो बड़ी चीज़ ये है कि bjp का खेमा परिवारवाद मुद्दा बना रहा है और सचिन पायलट के समर्थक हैं ओला, माली वोट बैंक बड़ा है, अशोक गहलोत क्या खेल करेंगे यहाँ देखने वाली बात होगी। क्योंकि दो चीज़ें ये हैं कि कांग्रेस अब तक जो है झुंझुनू में खेल कर रही है कि मुस्लिम वोट बैंक और माली वोट बैंक कांग्रेस की तरफ़ जाते हैं। अशोक गहलोत का क्या इशारा रहेगा उदयपुर वाटी से विधायक जो हैं वो कितना सपोर्ट करेंगे, लेकिन उदयपुर वाटी से चुनाव लड़ चुके पहले विधायक और मंत्री रह चुके राजेंद्र गुढ़ा ने मामले को रोचक बनाया। अगर वो राजपूत वोट बैंक जो कि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की तरफ़ गया, जो कि विधानसभा चुनाव में आ, आ, अलग तरह का परसेप्शन था राजपूतों में और लोकसभा में अलग था, और राजेंद्र गुढ़ा कितने वोट ले जाते हैं, क्योंकि यहाँ मुस्लिम वोट बैंक पे भी उनका नज़र है जिस तरह से उनका परफॉर्मेंस है। इसके अलावा रिटायर्ड आईएएस है अशफाक हुसैन, वो भी मैदान में है। तो यहाँ दोनों ही जो ये कैंडिडेट हैं, ये अमित ओला जो हैं, ब्रजेंद्र ओला के बेटे, कांग्रेस के उम्मीदवार, उनके समीकरण बिगाड़ रहे हैं। देखना है कि झुंझुनू में अब संकट जो है वो कांग्रेस के लिए, जबकि ये लगातार कांग्रेस की सीट है। यहाँ पहली बार अगर देखा जाए तो उपचुनाव में जरूर भाजपा के प्रत्याशी डॉक्टर मूल सिंह शेखावत जीते थे, उसके अलावा उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे की बात रही होगी, बाकी ये सीट लगातार कांग्रेस का गढ़ रही है। ramgarh सीट की बात करें, जय आहूजा तत्काल मान गए, कुछ समय तक उनका उनका आँसू वाला वीडियो भी सामने आया था, लेकिन अब वो राजी हैं। धार्मिक आधार पे वोटर्स कितने लामबंद होंगे, ये समीकरण ramgarh की सीट पे। अब बड़ी चीज ये है कि पिछली बार सुखवंत सिंह और जय आहूजा का त्रिकोणीय मामला था। 2018 में सुखवंत सिंह और जो ज्ञानदेव आहूजा है उनका मामला हो गया। ऐसे में दो बार से सीट भाजपा हार रही। अब जय आहूजा साथ आ गए हैं। दोनों पार्टियों में अंदरूनी तौर पे समीकरण सेट हैं, लेकिन बड़ी चीज जो मैं कह चुका, कांग्रेस में लग रहा है कि जो प्रत्याशी है वो नए हैं, आर्यन जुबेर खान। ऐसे में दूसरा जो कांग्रेस में अवसर ढूंढ रहे हैं लोग, उनको लगता है कि लड़का जीत गया, पढ़ा लिखा है, तो अगले 30-35 साल कहीं नहीं जाएँगे, नेतागिरी यही करेंगे, तो इनको अभी पटक लिया जाए, ऐसा मामला चल रहा है। खैर, बड़ी चीज़ ये है कि कांग्रेस ज़रूर सहानुभूति कार्ड चल रही है, लेकिन ये जो रिलीजियस कार्ड चल रहा है, फैक्टर चल रहा है, वो कितना जो है वो प्रभावी होगा, ये देखने वाली बात रहेगी। क्योंकि अगर धार्मिक ध्रुवीकरण होता है तो कांग्रेस के लिए निश्चित तौर पे मुश्किलें हैं।
जो सबसे हॉट सीट मानी जाती है खींवसर, वहां हनुमान बेनीवाल ने अपनी पत्नी को टिकट दिया, कनिका को, कनिका बेनीवाल। भाई नारायण बेनीवाल ने खुद को शिव बताते हुए विष पीने की बात कही है। विष बड़ा मैसेज देता है कि नीलकंठ के कंठ नीले हो जाते हैं और ये नीले कंठों से या कितना नारा लगाते हैं नारायण बेनीवाल हनुमान के पक्ष में, बड़ी चीज है। तो त्रिकोणीय मुकाबला निश्चित तौर पे है। दुर्ग सिंह चौहान का शांति पूर्वक भाजपा के खेमे में चले जाना बड़ा मैसेज देता है, क्योंकि खुले तौर पे बगावत तो नहीं है। अब रेवंत राम डांगा और यह जो मामला है, क्योंकि कांग्रेस ने रतन चौधरी को उम्मीदवार बनाया है और कनिका बेनीवाल को हनुमान बेनीवाल ने बनाया है। bjp और कांग्रेस परिवारवाद को मुद्दा बनाते हुए बेनीवाल को घेर रहे हैं। कांग्रेस ने जिनको टिकट दिया है उनके पति कुछ दिनों तक भाजपा के नेता रहे, पूर्व अधिकारी रहे हैं, टिकट मिलने के बाद कांग्रेस ज्वाइन करते हैं। तो सारी चीज जो है वो खिंवसर पे बड़ी रोचक बन रही है। हनुमान बेनीवाल जो है वो govindsinghdotasara पे आरोप लगा रहे हैं कि कांग्रेस से गठबंधन नहीं होने दिया। आप देखिए कि लोकसभा चुनाव में गठबंधन था, लेकिन जहां कांग्रेस के विधायक थे वहां हनुमान को ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, ज्यादा वोट नहीं मिले और वो बड़ा मुश्किल से विधानसभा का चुनाव जीते थे। अब हरियाणा वाले चुनावों के बाद सारी चीज जातिगत धार्मिक पोलराइजेशन, और बड़ी चीज ये है कि लोकसभा चुनाव के बाद भाजपा के जो खिलाफ या पक्ष में हवा थी या कांग्रेस के खिलाफ या पक्ष में जो हवा थी, उसका असर इस उपचुनाव में कैसा होगा, ये लिटमस टेस्ट है भजनलाल शर्मा सरकार का, जिसे govindsinghdotasara पर्ची सरकार कहते हैं और भाजपा के लोग जिसे डबल इंजन की सरकार कहते हैं। तो दोहरा इंजन या पर्ची जनता के हाथ क्या लगेगा? भाजपा पचहत्तर प्रतिशत वक्त जो है अपने शासन का, वो लगभग, क्योंकि पचहत्तर परसेंट में इसलिए कहूंगा कि अस्सी बीस प्रतिशत वक्त तो एक साल बीत गया है, सरकार बने लगभग एक साल बीत गया है तो जा चुका। और अंतिम जो साल रहता है आपका, उसमें लास्ट के चार महीने कुछ नहीं होते, दो तीन महीने चुनाव में निकल जाते हैं, दो चार महीने, तो ये पचहत्तर परसेंट के आसपास टाइम जो है वो गुजर चुका है। अब देखना है कि ये हाथ में नहीं है भाजपा के कि इस पचहत्तर प्रतिशत वक्त में बागियों को क्या उम्मीदें हैं, क्या सारी चीजें हैं और कौन भारी पड़ेगा इन चुनाव में, देखने वाली बात होगी। आपको क्या लगता है सातों सीटों पे कौन भारी पड़ रहा है और क्या एंगल हो सकता है, हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।